मिथुन चक्रवर्ती के बेटे महा अक्षे यानी मीमो और उनकी पत्नी पर F.I.R. दर्श कराई गई है क्या है पूरी ख़बर मैं हीना कुमावत फिल्मिल्डो पर आपको बताऊंगी दरसल एक यूवती ने मुंबई के ओशिवारा पुलिस टेशन में मिथुन चक्रवर्ती के बेटे और मिथुन चक्रवर्ती की जो वाइफ है योगी ताबाली उन पर F.I.R. दर्श कराई है उसका ये कहना है कि मिथुन के बेटे महा अक्षे ने उनके साथ बिना उनकी अनुमती के फिजिकल रिलेशन बनाए और जबर्दस्ती उनका एबोशन कराया उनको शादी का जासा दिया और बाद में शादी नहीं की तो ये घटना जो है उन्होंने बताया है साल 2015 की है कि वो रिलेशन शिप में थी महा अक्षे के साथ और महा अक्षे ने उसे शादी का भरोसा दिया था पुलिस को दी गई इस लिखिज शिकायत में पेडिता ने बताया साल 2015 में महा अक्षे ने मुझे अपने घर पर बुलाया और सौफ ट्रिंग में नशीली दवाई डाली थी और उस दरम्यान महा अक्षे ने मेरे साथ बिना मेरी कॉंसेंट के फिजिकल रिलेशन बनाया और बाद में शादी का जहासा देता रहा उसका ये भी कहना है कि मैं वो जो है मीमो के साथ 4 साथ तक रिलेशनशिप में थी और जब वो प्रेगनेंट हुई तो महा अक्षे ने उस पर दबाव बनाया कि वो अबोशन करा ले लेकिन जब वो नहीं मानी तो उसको जो है प्लीज दे दी गई बिना उसको उसको पता न दर्ज की है पीडिता के अनुसा महा अक्षे की शिकायत के बाद उसे धंकाया था और मामले को रफा धफा करने के लिए का था और फिर दबाव भी बनाया था जब मीमो की शादी होने वाली थी जब उसकी खबर आई थी तब भी इस युपती ने इस मामले में एफ यार दर पर कोट ने मामले में एफ-इएर दर्ज करने और जांच करने के आदेश दिये हैं इसके बाद मुंबई की शीवारा पुलिस टेशन में इस मामले को दर्ज कर लिया गया है देखना होगा कि अब ुस पर मिफन परिवार का मिफन चक्रति परिवार का कोई बयान आता है या नहीं आता मैं आपको बता दू मीमो की शादी जो है साल 2018 7 जुलाई को हुई थी और उन्हों ने अपनी गल्फरेंट से शादी की लेकिन अब जो है ये मामला सामने आया है जिसमें एक युगती ने मीमो और मिथुन की पत्नी यानि मीमो की मदा योगीता बाली पर FIR दर्ज कराई है उसने बताया है कि ये सारी चीज़े साल 2015 में उनके साथ हुई थी